Hello everyone, circle of education welcomes you. हम फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर की सीरीज़ कर रहे हैं और इस सीरीज़ में अभी हम कवर कर रहे हैं फॉर्म्स ऑफ ड्रामा, यानी ड्रामा कितने टाइप के होते हैं, जिसमें अब तक हम ड्रामा का एक इंट्रोडक्शन करते आ रहे थे आपकी एक बेसिक नॉलेज के लिए। और अब तक हम ड्रामा क्या होता है, ड्रामा का ओरिजिन कहाँ से हुआ, कैसे हुआ, एक ड्रामा का स्ट्रक्चर क्या होता है जिसको ड्रामेटिक स्ट्रक्चर बोला जाता है, ट्रेजेडी क्या होती है, एरिस्टोटल ने ट्रेजेडी को कैसे डिफाइन किया है, एक ट्रेजेडी के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, ग्रीक और रोमन ट्रेजेडी में क्या डिफरेंस है, इनको बहुत ही डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखी है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लें। आज की इस वीडियो से हम शुरुआत करने जा रहे हैं English drama की, कि English drama की शुरुआत कैसे हुई। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, ये सीरीज़ कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में बताएं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो जो English drama था इसकी शुरुआत हुई थी फोर्टीन्थ एंड फिफ्टींथ सेंचुरी में, जिसको ब्रिटिश ड्रामा भी हम बोल सकते हैं। पोएट्री बहुत पहले ही इंट्रोड्यूस हो चुकी थी ब्रिटेन में, लेकिन ड्रामा जो है वो लेट इंट्रोड्यूस हुआ था। तो यानी ब्रिटिश में ड्रामा की शुरुआत कब मानी जाती है? फोर्टीन्थ एंड फिफ्टींथ सेंचुरी में। और ये शुरुआत हुई कैसे? It grew out of liturgy. ये क्या होती है? एक रिलीजियस सेरेमनी होती है जो कि चर्च में परफॉर्म की जाती है। तो इस परफॉर्मेंस के दौरान ही कुछ प्लेज भी परफॉर्म किए जाते थे जो कि रिलीजन पे ही बेस्ड होते थे, और वही प्लेज धीरे-धीरे डेवलप होकर के ड्रामा का पार्ट बन गए। तो जब English drama की शुरुआत हुई तो उस वक्त चार टाइप के प्लेज जो थे वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे, या हम ये कह सकते हैं कि English drama की शुरुआत जो हुई वो इन चार टाइप के प्लेज से ही हुई। ये चार टाइप के प्लेज ही जो हैं हमें शुरू में देखने को मिलते थे। ये कौन से थे आइए देखते हैं। ये चारों प्लेज के नाम आपको याद रखने हैं क्योंकि एग्ज़ाम में अक्सर इन पे क्वेश्चन बन जाते हैं। तो वो चार टाइप के प्लेज थे mystery play, miracle plays, morality plays और इंटरल्यूड। ये किस टाइप के प्लेज होते थे आइए डिटेल में जानते हैं। तो जो Mystery plays होते थे उसमें जो सब्जेक्ट होता था वो बाइबल से लिया जाता था। अब देखो, याद रखने वाली चीज़ ये है कि ये रिलीजियस सेरेमनी के दौरान ही परफॉर्म किए जाते थे, तो ये सब जो टाइप के प्लेज हैं ये रिलीजन पे ही बेस्ड होते थे। तो Mystery plays का जो बेस था वो क्या था? बाइबल से ली हुई स्टोरीज या सब्जेक्ट हम कह सकते हैं, जिसमें दिखाया जाता था कि इस दुनिया को कैसे बनाया गया, क्रिएशन कैसे हुआ वर्ल्ड का, लाइफ क्या होती है, डेथ क्या है, फ्लड क्या है, और जो गॉड क्राइस्ट थे उनके सेक्रीफाइस को जो है बताया जाता था Mystery प्ले में। दूसरे टाइप का जो प्ले था वो था Miracle प्ले। अब जो Miracle प्ले होते थे इनकी जो थीम होती थी या सब्जेक्ट होता था, इसमें दिखाया जाता था कि जो सेंट्स होते थे उस वक्त के, उनके पास इतनी पावर होती थी कि वो मिरेकल्स कर सकते थे, यानी चमत्कार करते थे जो साधु जो सेंट्स थे।
उसको दिखाया जाता था Miracle plays में और Miracle plays को सेंट्स प्ले भी बोला जाता है, एग्जाम में आ चुका है। इसको याद रखने का सबसे आसान तरीका देखो मैं बताती हूँ कि Mystery plays में क्या है, जो मिस्टीरियस टॉपिक हैं जैसे कि जीवन का रहस्य क्या है या मृत्यु का रहस्य क्या है, इस दुनिया की संरचना कैसे हुई, ये सब क्या है एक तरीके से हमारे लिए Mystery है। तो इस Mystery को ही डील किया गया है Mystery प्ले में। और Miracle का तो नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें हमें मिरेकल्स देखने को मिलेंगे, चमत्कार देखने को मिलेंगे, जो कि उस वक्त के सेंट किया करते थे और इसी को सेंट्स प्ले भी बोला गया है। तीसरे टाइप का जो प्ले था वो था Morality plays और ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ था फिफ्टींथ एंड सिक्सटीन सेंचुरी में। अब यहाँ भी इसके नाम से ही हमें पता चल रहा है कि Morality plays यानी इसमें मॉरल लेसन्स दिए जाएंगे, सिखाए जाएंगे। ये जो मॉरल प्लेज होते थे ये बहुत ज़्यादा सीरियस होते थे और इसमें हमें ज़्यादातर देखने को मिलते थे एब्स्ट्रैक्शन एंड एलिगरीज। साथ ही साथ मॉरल लेसन सिखाने के लिए इसमें हमें personification of good and evil देखने को मिलते थे। जो करेक्टर्स होते थे वो पर्सोनिफाई करते थे मॉरल क्वालिटीज़ को, सिन को, ग्रेस को, रिपेंटेंस को, परसेवरेंस को। अच्छे और बुरे एंजल्स देखने को मिलते थे, सेवन डेडली सिंस देखने को मिलते थे। तो इन चीज़ों के थ्रू जो है मॉरल लेसन सिखाए जाते थे Morality प्ले में। अगर बेस्ट एग्जाम्पल की बात करें Morality प्ले की तो एवरी मैन जो है बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, इसको बेस्ट Morality प्ले भी माना जाता है। जो फोर्थ टाइप का प्ले था वो था इंटरल्यूड। Interludes जो होते थे वो बहुत ही छोटे प्लेज होते थे, शॉर्ट प्लेज होते थे। ज़्यादातर इनको ब्रेक के टाइम पे परफॉर्म किया जाता था। यानी मान लो कोई बहुत ही बड़ा प्ले परफॉर्म किया जा रहा है, उसके बीच में अब एक ब्रेक चाहिए, तो उस ब्रेक के बीच में कोई छोटा मोटा प्ले अगर परफॉर्म किया जा रहा है तो उसको इंटरल्यूड कहा जाता था। तो इंटरल्यूड जो है वो परफॉर्म किए जाते थे कोर्ट या फिर जो बहुत बड़े घर होते थे, और इंटरल्यूड को परफॉर्म करने वाले जो होते थे वो प्रोफेशनल एक्टर्स होते थे। बाकी के जो तीन प्लेज थे, जो तीन प्लेज के टाइप थे, उसमें ज़्यादातर जो पार्टिसिपेट करने वाले होते थे वो चर्च के मेंबर ही होते थे, लेकिन इंटरल्यूड को परफॉर्म करने के लिए एक प्रोफेशनल एक्टर्स का जो है ट्रूप होता था। और इसका जो मेन पर्पस होता था इंटरल्यूड का वो एंटरटेनमेंट होता था। इंटरल्यूड की क्या-क्या खासियत है, तो पहला ये कि ये एंटरटेनमेंट के पर्पस से था। दूसरी बात, इसको परफॉर्म करने वाले जो थे वो प्रोफेशनल आर्टिस्ट थे। ये शॉर्ट एपिसोड्स में होते थे, ब्रेक के टाइम में परफॉर्म किया जाता था, इंटरवल के टाइम पे परफॉर्म किया जाता था। साथ ही साथ इंटरल्यूड में जो है हमें एलिगोरिकल फिगर्स देखने को नहीं मिलते थे, ह्यूमर देखने को मिलता था। और इंटरल्यूड का सबसे अच्छा एग्जाम्पल, बेस्ट एग्जाम्पल अगर माना जाए तो जॉन हेवुड का एक वर्क है the four Ps, best example है इंटरल्यूड का। और अगर आपने हैमलेट वाली वीडियो देखी है या आपने अगर खुद से भी हैमलेट पढ़ा है तो उसमें आपने ज़रूर माउस ट्रैप भी पढ़ा होगा, जो कि प्ले विद इन अ प्ले है, तो उसको भी जो है हम इंटरल्यूड की कैटेगरी में ऐड कर सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने English drama की शुरुआत कैसे हुई और शुरुआत में English drama किस टाइप के होते थे इनको डिस्कस किया। नेक्स्ट वीडियो में हम ड्रामा के टाइप को और डिटेल में डिस्कस करेंगे। Thanks for watching this video.